हेलो बच्चों, तो आ चुका है cbse class 12th session 2023-24 का new syllabus. तो आज की इस वीडियो के अंदर बच्चों मैं आप लोगों से बात करूंगा class 12th के नए syllabus के बारे में। तो चलिए देखते हैं class 12th के अकाउंटेंसी के syllabus के अगर हम बारे में बात करें तो देखिए बच्चों, बहुत कुछ मेजर चेंजेस नहीं आए हैं, केवल दो, अ, मेजर चेंजेस आए हैं, वो मैं आप लोगों से आज डिस्कस करूंगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी भी class 12th के अंदर देखिए वही है पार्टनरशिप, आप देख सकते हैं कि पार्टनरशिप है और दूसरी यूनिट है हमारी कंपनी Accounts की, पार्ट ए के अंदर मिल जाएगी और पार्ट बी के अंदर, अ, फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस के अंदर एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट है और कैश फ्लो स्टेटमेंट है, जो कि पिछली बार के syllabus में भी यही सब चीज़ें थी। और जो दो बड़े चेंजेस आए हैं वो अभी हम इसके बारे में डिस्कशन करेंगे। अब आती है बात यहाँ पर पार्ट सी, वो है प्रोजेक्ट वर्क का, और जो कि आपका प्रोजेक्ट फाइल 12 मार्क्स की है और वाइवा जो आपका 8 मार्क्स का है। अब बात करें बच्चों अगर हम, तो यहाँ पर देखिए अब आपको पार्टनरशिप की अगर हम बात करते हैं तो पार्टनरशिप आपकी 36 मार्क्स की है और कंपनी Accounts आपके 24 मार्क्स का है, तो दोनों मिलाकर हो जाते हैं 60 मार्क्स का। और अब हम आगे की बात करें तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस में बात करें तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट एनालिसिस में एनालिसिस ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट जो यूनिट है वो 12 मार्क्स की है और कैश फ्लो है 8 मार्क्स का, दोनों मिला के 80 मार्क्स का हो जाता है। तो इस हिसाब से आपके 60 एंड 20 80 मार्क्स का हो गया टोटल। अब आती है बात प्रोजेक्ट वर्क की, तो जो बाकी के आपके 100 मार्क्स में जो बाकी के 20 मार्क्स हैं वो आपके प्रोजेक्ट के रहेंगे। प्रोजेक्ट के अंदर प्रोजेक्ट फाइल, जो प्रोजेक्ट वर्क होता है उसमें आपको 12 मार्क्स प्रोजेक्ट फाइल के होंगे और वाइवा के बाकी के मार्क्स आपके वाइवा के रहेंगे, बाकी के 8 मार्क्स। तो इस तरीके से आपका 80 मार्क्स का रहेगा। और अब इसको थोड़ा हम डिटेल डिस्कशन करें तो मैंने पूरा जब गो थ्रू किया, अ, इसको पूरे syllabus को, तो ऐसे कुछ मेजर चेंजेस नहीं मिले जो आपके पिछले साल आपके पार्टनरशिप के अंदर जो कंटेंट्स थे वही सारे रहेंगे। ये आपके फर्स्ट चैप्टर के जितने भी कंटेंट्स हैं सारे वही हैं, जो कि पास्ट एडजस्टमेंट हुआ, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल, फिक्स कैपिटल, वही सारे आपके रहेंगे फंडामेंटल ऑफ पार्टनरशिप के अंदर। और changing in profit sharing ratio में भी वही है। और एक जो मुझे चेंजेस नज़र आए हैं इसके अंदर वो ये है कि एक जो पिछले साल आपका गुडविल रेज का और गुडविल राइट ऑफ का जो टॉपिक था, गुडविल रेज करके और गुडविल को राइट ऑफ किया जाता है, वो टॉपिक आपका इसके अंदर से डिलीट कर दिया गया आपकी बार, गुडविल राइट ऑफ। तो एक चेंज तो ये है कि गुडविल रेज और गुडविल राइट ऑफ की जो आप एंट्री किया करते थे वो अब इसके अंदर नहीं है और बाकी एज सच कोई चेंजेस नहीं है, बिल्कुल पिछले साल वाली ही सारी चीज़ें हैं इसके अंदर। और अगर हम आगे बढ़ते हैं तो रिटायरमेंट भी, डिजोल्यूशन भी बिल्कुल सेम टू सेम है। तो ये सारे चैप्टर्स हमें एज यूजुअल तरीके से जैसे पढ़ने हैं बिल्कुल वैसे ही पढ़ते चले जाएंगे। अब आती है बात अकाउंटिंग फॉर कंपनीज की, तो कंपनीज के अंदर भी एज सच कोई मेजर चेंज नहीं है, वही सारे टॉपिक्स हैं और अकाउंटिंग फॉर डिबेंचर भी वही है। हालांकि पिछली बार से ही रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर्स को डिलीट कर दिया था, तो रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर अब भी आपके टॉपिक के अंदर नहीं है, तो वो भी अब भी हमें नहीं पढ़ना है। और अब हम बात करते हैं पार्ट बी की, तो पार्ट बी के अंदर फर्स्ट चैप्टर आपका फाइनेंशियल स्टेटमेंट ऑफ कंपनी आ जाएगा, जिसके अंदर आप पूरी बैलेंस शीट पढ़ते हैं, तो वो बैलेंस शीट हम उनको पूरी पढ़नी है। अब इसके अंदर जो सेकंड जो चेंज आया है वो क्या आया है, tools for financial statement analysis, जिसके अंदर चैप्टर है आपका comparative statement and common size statement. ये आपका सेकंड नंबर का चेंज है, जो पिछले साल ये चैप्टर डिलीट कर दिया गया था, लास्ट टू लास्ट ईयर तो ये चैप्टर्स थे, लेकिन पिछले साल ये चैप्टर डिलीट कर दिया गया था, जो अब की बार वापस आपके ये चैप्टर को दे दिया गया है। तो बच्चों जिसमें अपन को कोई चिंता करने वाली ऐसी कोई बात नहीं है, क्योंकि ये चैप्टर काफ़ी आसान है और ये आपको दे दिया तो आपके लिए एक तरीके से प्लस पॉइंट ही है। और बाकी जो चैप्टर्स करने हैं आपको एज यूजुअल सारे वैसे के वैसे ही हैं। तो इस तरीके से हम अपने पूरे इससे इसको जितना भी कोर्स कवरेज है उसको हम कवरअप करेंगे। तो देखिए बच्चों, अगर आप भी अपनी तैयारी अच्छे से अच्छे करना चाहते हैं, आप उन बच्चों जैसे नहीं हैं जो एंड टाइम पर आके अपनी तैयारी करते हैं, बिल्कुल रश में रहते हैं और फटाफट से ये सोचते हैं हमारा syllabus नहीं हुआ, अब ये syllabus को कवर करने की सोचते हैं। अगर आप उन बच्चों में नहीं हैं और प्रॉपर तरीके से अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमारी क्लास, ऑनलाइन क्लास से जुड़कर अपनी तैयारी ऑन टाइम करें, अच्छे तरीके से करें, ताकि ऑन टाइम आपका syllabus पूरा हो, रिविजन्स हो और अच्छे से अच्छे हम उसका टेस्ट ले पाएँ, ताकि आपकी तैयारी परफेक्ट तरीके से हो। cbse पैटर्न पर पूरी तैयारी करने के लिए आप हमसे जुड़ सकते हैं। और ऑन टाइम अगर आप अपना डिसीजन लेते हैं तो कहीं पर भी आपका कोई चीज़ मिस नहीं होगी और बिल्कुल cbse syllabus के हिसाब से, जिसके उसकी ट्रेंड के हिसाब से हम चलेंगे, तो रश में ना पड़ के ऑन टाइम अपनी तैयारी करें। तो ये था हमारा अकाउंटेंसी का syllabus. और चलिए अब चलते हैं हम अपने Economics के syllabus के ऊपर। तो देखिए बच्चों, ये है आपका class 12th Economics का syllabus. और Economics के syllabus की बात करूं तो Economics के syllabus में भी एज सच कुछ बहुत खास चेंजेस नहीं है। आपको बता रखा है कि जैसे आप देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर कि नेशनल इनकम आपकी 10 मार्क्स की है और जो सबसे ज़्यादा वेटेज का है वो है determination of income and employment, ये ये वाला यूनिट सबसे ज़्यादा है और उसके बाद है नेशनल इनकम की। ये दो दो यूनिट जो हैं वो सबसे ज़्यादा वेटेज रख रही हैं। बाकी की जो यूनिट्स हैं आपके मैक्रो Economics के अंदर वो हालांकि इंपॉर्टेंट सारे ही हैं, लेकिन उनकी जो मार्क्स अलॉटेड हैं वो हैं सिक्स सिक्स मार्क्स के हैं। तो इस तरीके से आपका मैक्रो Economics फोर्टी मार्क्स की बन जाती है। और अगर हम इंडियन इकोनॉमिक डेवलपमेंट की बात करें तो इसके अंदर जो सबसे ज़्यादा वेटेज है वो है current challenges facing Indian economy की, और उसके बाद डेवलपमेंट एक्सपीरियंस, और इस यहाँ फिर उसके बाद आ जाएगा डेवलपमेंट एक्सपीरियंस ऑफ इंडिया। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि दोनों माइक्रो और मैक्रो Economics इक्वल वेटेज पर हैं, 40-40 मार्क्स, और इसके अंदर भी प्रोजेक्ट वर्क 20 मार्क्स का बिल्कुल सेम रहेगा जैसा कि आपका अकाउंटेंसी में था। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो सारी डिटेल्स दे रखी है आपको syllabus की, वो सारी बिल्कुल सेम वैसे ही है, कोई चेंजेस नहीं है, कोई एडिशन नहीं हुआ इसके अंदर, और बिल्कुल सेम टू सेम है। और बच्चों देखो, अगर मैं बात करता हूँ पैटर्न की, तो देखिए अभी आपका जो एग्जामिनेशन पैटर्न रहेगा, चाहे फिर वो अकाउंटेंसी का हो या Economics का हो, पैटर्न भी आ, सेम ही है आपके। देखो 44 मार्क्स के रिमेंबरिंग एंड अंडरस्टैंडिंग के क्वेश्चन, जिसको हम इजी कह सकते हैं कि इजी वाला uh, जो क्वेश्चंस आते हैं वो 44 मार्क्स के हैं। और जो अप्लाइंग, जिसे हम असर्शन रीजन वाले क्वेश्चंस बोले, मैच द फॉलोइंग वाले बोले, वो ये वाली यूनिट है। एक तो अप्लाइंग और एनालिसिस, इवेलुएटिंग एंड क्रिएटिंग वाली, जिसके अंदर आपसे असर्शन रीजन पूछा जाएगा, आपसे match the following, fill up the blanks और केस स्टडीज वाले क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, वो ये यूनिट्स कवर करते हैं, ये ये मार्क्स कवर करते हैं आपके। तो 18 प्लस 18 यानी 36 ये एंड 44 ये। तो ओवरऑल आप ये देख सकते हैं कि हाँ, इसको हम टफ तो नहीं बोलेंगे, हाँ मॉडरेट तक का कह सकते हैं, लेकिन अगर आपकी तैयारी अच्छी है तो आप इसको कंसेप्चुअल अगर आप अपनी स्टडी करते हैं तो आप इसको ईजिली हैंडल कर पाएंगे। तो आ, वीडियो के आखिर में मैं आपसे फिर जाते जाते यही कहना चाहता हूँ कि अगर आप अपनी तैयारी बढ़िया करना चाहते हैं तो आप अपना ऑन टाइम तैयारी करें, जिससे आखिरी रश से बच सकें। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा, और इस मेरे वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि उन तक भी ये सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच सके syllabus की। और मेरे वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और नेक्स्ट वीडियो आने के लिए मेरे चैनल पर बने रहें। तब तक के लिए बाय बाय।